नमस्कार साथियों, आपका हमारे YouTube channel jugaltechnical में हार्दिक स्वागत है। मैं जुगल राठौर। साथ इस वीडियो में हम बात करेंगे shala darpan staff login पर जो password change का नया ऑप्शन शुरू किया गया है, यानी कि आपको staff login पर जो पासवर्ड है वो चेंज करने हैं, यानी कि new password policy staff login पर भी लागू की गई है। अब आपको यहाँ पर भी पासवर्ड को चेंज करना होगा। तो पासवर्ड किस प्रकार बनाने हैं, पासवर्ड किस प्रकार चेंज करने हैं, इसकी पूरी स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस क्या रहने वाली है मैं आपको इस वीडियो में देने वाला हूं। तो कंप्लीट पूरा वीडियो देख और आप हमारे चैनल पर नए हैं और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन प्रेस करके ऑल पर ज़रूर क्लिक करें, क्योंकि ऐसी लेटेस्ट जानकारी मैं आपको लगातार देता रहता हूं। तो शुरू करते हैं। तो देखिए साथियों, जिस प्रकार shala darpan par जो New Password policy लागू की गई है, इसके तहत आपको shala darpan par जो पासवर्ड हैं वो चेंज करने हैं, बदलने हैं, तो उसकी प्रोसेस किस प्रकार अपनानी थी उसका मैंने पिछला वीडियो बनाया था, उसमें सारी जानकारी आपको बताई थी और उसके माध्यम से काफ़ी लोगों ने जो है अपने पासवर्ड जो है चेंज भी कर लिए हैं। अब साथियों समस्या ये है कि staff login पे भी यही चीज़ आपको करनी है, यानी कि यही प्रोसेस आपको अपनानी है। तो इसके लिए आपको करना क्या है, देखिए यहाँ पर staff login जो पेज ओपन है, यहाँ से आपको जो staff login है वो आईडी पासवर्ड और कैप्चा डालकर लॉगिन कर लेना है। अभी यहाँ पर आपको पुराने ही आईडी और पासवर्ड डालने हैं, तो आप यहाँ से लॉगिन कर लें। अब देखिए आपको यहाँ पर जो चेंज पासवर्ड करना है उसके लिए आपको क्या प्रोसेस अपनानी है। तो देखिए यहाँ पर एक नोट दिया हुआ है, इसको आप अच्छे से रीड कर लें। देखिए यदि आप फॉरगेट पासवर्ड के माध्यम से प्राप्त पासवर्ड से लॉगिन करने के पश्चात यहाँ आए, यानी कि आपको जो staff login है जब आपने इसको लॉगिन किया, यानी कि उससे पहले अगर आपने फॉरगेट पासवर्ड किया है और आपको जो पासवर्ड प्राप्त हुआ है तो उस पासवर्ड से आपने लॉगिन किया है, तो देखिए यहाँ पर लॉगिन करने के पश्चात यहाँ आए हैं तो आपको ओल्ड पासवर्ड और लास्ट पासवर्ड वाले को जो बॉक्स में अपने मोबाइल नंबर पर प्राप्त पासवर्ड ही प्रविष्ट करना है। यानी कि अगर आपने पासवर्ड को फॉरगेट किया है तो जो आपको मोबाइल में पासवर्ड प्राप्त हुए हैं वो यहाँ पर ओल्ड पासवर्ड लास्ट पासवर्ड में आपको जो है फिल करना है। अगर आपने फॉरगेट पासवर्ड नहीं किया है तो देखिए अन्यथा पासवर्ड बदलने की स्थिति में आप अपना पुराना पासवर्ड भी प्रविष्ट कर सकते हैं। तो देखिए अगर आपने फॉरगेट पासवर्ड नहीं किया है तो आप जो पुराना स्टाफ आईडी पासवर्ड है आपका वो डाल दें, और अगर आपने फॉरवर्ड कर दी फॉरगेट पासवर्ड कर दिया है तो आपको जो मोबाइल पर पासवर्ड प्राप्त हुए हैं वो यहाँ पर फिल कर दे। तो दोनों आप यहाँ पर कर सकते हैं। तो जिनके जिन्होंने फॉरगेट पासवर्ड नहीं किया है वो पुराने पासवर्ड यहाँ पर डाल दें, और जिन्होंने फॉरगेट पासवर्ड कर दिए हैं वो फॉरगेट पासवर्ड करने के बाद जो मोबाइल पर आपको पासवर्ड प्राप्त हुए हैं वो आप यहाँ पर फिल कर दें। दोनों तरीके से आप यहाँ पर कर सकते हैं। इसके बाद देखिए यहाँ पर न्यू पासवर्ड आपको क्रिएट करने हैं और कंफर्म पासवर्ड भी आपको यहाँ पर डालने हैं। अब देखिए आपको जो पासवर्ड क्रिएट करने हैं वो किस प्रकार करने हैं, तो एक बार मैं आपको बता देता हूँ।
देखिए न्यू पासवर्ड सिक्योरिटी स्टैंडर्ड्स और गाइडलाइंस यहाँ पर दी हुई हैं। इसमें देखिए जो पहला कैरेक्टर है वो आपको स्पेशल कैरेक्टर लेना है। देखिए यहाँ पर इतने सारे ऑप्शन हैं, इनमें से आप कोई सा भी एक स्पेशल कैरेक्टर ले सकते हैं। इसके बाद जो आगे के वर्ड्स होंगे उसमें देखिए आपको जो पहला कैपिटल लेटर है ए से जेड तक आप ले सकते हैं। इसके बाद स्मॉल के अक्षर भी आपको लेने हैं, यानी कि कैपिटल भी लेना है, स्मॉल भी आपको लेना है। इसके बाद न्यूमरिक जो डिजिट हैं जीरो से नौ वो भी आपको लेने हैं और लास्ट में आपको फिर से एक बार स्पेशल कैरेक्टर आपको लेना है। इस प्रकार आपको बारह से पंद्रह जो है इनकी लेंथ होनी चाहिए, जो आप पासवर्ड बना रहे हैं बारह से पंद्रह के बीच जिनके शब्द होने चाहिए। तो इस प्रकार आप उनको बारह से पंद्रह के बीच में रख सकते हैं। वो देखिए एक बार मैं आपको यहाँ पर डेमो पासवर्ड भी बता देता हूँ। देखिए तो देखिए ये यहाँ पर डेमो पासवर्ड है। इसमें आप देखेंगे जो पहला जो कैरेक्टर है वो यहाँ पर देखिए स्पेशल है। इसके बाद जो दूसरा है ये मैंने यहाँ पर कैपिटल में लिया है, आप चाहे तो दो तीन कैपिटल भी एक साथ ले सकते हैं। इसके बाद आपको स्मॉल जो लेटर है एस से जेड तक कोई कोई से भी आप ले सकते हैं। इसके बाद देखिए आपको संख्या लेनी है जीरो से नौ, वो भी आप यहाँ पर लेनी है और लास्ट में भी आपको स्पेशल कैरेक्टर रखना है। देखिए मैंने यहाँ पर ये वो वाला जो है कैरेक्टर लिए है, आप चाहे तो दूसरा भी यहाँ पर ले सकते हैं जो भी स्पेशल कैरेक्टर है। तो इस प्रकार आपको ये जो बारह से और पंद्रह के बीच में इनकी लेंथ रखनी है, यानी कि बारह तेरह चौदह पंद्रह आप रख सकते हैं। बारह से कम नहीं होनी चाहिए और पंद्रह से ज़्यादा भी नहीं होने चाहिए। तो इस प्रकार आप यहाँ पर पासवर्ड क्रिएट जो है क्रिएट कर सकते हैं। तो इस प्रकार ये पासवर्ड की रहेगा। अब देखिए आपने जैसे यहाँ पर न्यू पासवर्ड और कंफर्म पासवर्ड कर लिए हैं, इसके बाद देखिए आपको जैसे सबमिट करेंगे तो देखिए तो इस प्रकार जो भी आपने पासवर्ड यहाँ पर सबमिट किए हैं, इस प्रकार यहाँ पर पासवर्ड अपडेटेड सक्सेसफुली आपको बता देता है। अब आपको ओके कर देना है। आपने जो नए पासवर्ड बनाए हैं इसे अब आपको लॉगिन कर लेना है, आईडी डालकर और पासवर्ड डालकर लॉगिन आपको कर लेना है। तो ये थी साथियों यहाँ पर जो shala darpan staff login है, इसमें भी आपको जो पासवर्ड है वो चेंज करने हैं, पासवर्ड को अपडेट करना है तो किस प्रकार करना है, इसकी पूरी प्रोसेस क्या रहने वाली है, पासवर्ड किस प्रकार क्रिएट करने हैं, इसकी पूरी जानकारी मैंने आपको इस वीडियो में देने का प्रयास किया। आपको हमारी जानकारी कैसी लगी, जानकारी अच्छी लगी तो लाइक शेयर करें और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन प्रेस करके ऑल पर जरूर क्लिक करें, क्योंकि ऐसी लेटेस्ट जानकारी मैं आपको लगातार देता रहता हूँ। धन्यवाद साथियों।